Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला TP-LINK कंपनी की ओर से आने वाला A C thirteen hundred U S B WiFi adapter के बारे में, जिसके अंदर फाइव गीगाहर्ट्ज़ और two point four gigahertz dual band दोनों देखने को मिल जाता है। तो ये डुअल बैंड का मतलब क्या होता है, इसके अंदर कितना स्पीड ओवरऑल देखने को मिलेगा और कितना मीटर के रेंज तक आप इसे यूज कर सकते हो, और इसके लिए क्या आपको वाईफाई को भी अपग्रेड करना पड़ेगा आपके घर पे जो लगा हुआ है, या फिर इसके थ्रू आपको फाइव गीगाहर्ट्ज़ और टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और मीमो टेक्नोलॉजी का मतलब क्या होता है और ये वाईफाई अडेप्टर को क्यों यूज करना चाहिए अपने कंप्यूटर के अंदर या फिर Laptop के अंदर कनेक्ट करके, और नॉर्मल छोटा वाला यूएसबी वाईफाई अडेप्टर आता है इसमें और इसमें क्या डिफरेंट है, कौन सा वाला पावरफुल है, वो सारी चीजें। तो आप भी सोचो कोई अच्छा सा वाईफाई अडेप्टर परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड इलेवन हंड्रेड रुपीज के करीब है, तो ये वाला मैंने परचेस किया TP-LINK AC1300 वाला इलेवन हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज का अमेजॉन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। सेम है कोई फिफ्टीन हंड्रेड सिक्सटीन हंड्रेड का सेल करा, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था। और ये वीडियो आप टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री या फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में देख रहे हो, सिक्स सिक्स मंथ में इस टाइप के यूएसबी वाईफाई अडेप्टर अपडेट होते रहते हैं। जो लेटेस्ट वाले रहेंगे इनके लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। कुछ इस टाइप का कंप्लीट बॉक्स पैकिंग देखने को मिल जाता है। और जैसे कि ये वाला सपोर्ट करता है विंडो टेन हो गया, विंडो इलेवन हो गया, मैक हो गया, ऑलमोस्ट सारे के अंदर सपोर्ट देखने को मिल जाता है। साथ में आता है एक ड्राइवर की सीडी। इनके आपके कंप्यूटर में ड्राइवर नहीं है वाईफाई का, तो आप इसे यूज कर सकते हो। पर आज के टाइम पे विंडो टेन हो गया, विंडो इलेवन हो गया, इसके अंदर इनबिल्ट आपको ड्राइवर देखने को मिल जाता है वाईफाई का, तो इसे कोई भी इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सीपीयू के अंदर सीडी ड्राइव का ऑप्शन नहीं है, तो इन्होंने लिंक भी दिया हुआ है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। और ये रहा हमारा मेन जो कि WiFi adapter, USB WiFi adapter. Packing की बात करें ओवरऑल कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। डुअल बैंड का ऑप्शन इसके अंदर दिया गया है और इसे आप कंप्लीट वन एटी डिग्री तक रोटेट कर सकते हो और इस साइड में रोटेट कर सकते हो, और इस साइड में आपको टर्न करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको इजिली इसे जो भी डायरेक्शन में टर्न करना चाहते हो कर सकते हो। और प्लास्टिक में रैप होकर आएगा, TP-LINK की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मेरे सीपीयू के अंदर दोनों पोर्ट है, ये जो कि ब्लैक वाला है मतलब टू पॉइंट जीरो है और ये वाला हमारा थ्री पॉइंट जीरो है। तो थ्री पॉइंट जीरो के अंदर मैं कनेक्ट कर लेता हूँ और इसके अंदर प्लग एंड प्ले वाला सिस्टम है, ये जैसे कनेक्ट करूंगा मेरे जो कि पीसी के अंदर साउंड भी आ गया है। सो ये मेरा सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। ये कनेक्ट हुआ कि नहीं वो कैसे आपको पता चलेगा, तो फिर आपको नेटवर्क पे क्लिक करना। जैसे नेटवर्क पे क्लिक करोगे इधर आपको एडवांस नेटवर्क का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इधर आपको जो कि आपके अडेप्टर का नाम दिख जाएगा, TP-LINK wireless USB adapter करके। तो ये वाला मेरा जो कि अनेबल है, इनके साथ आपके और भी लगाए रह गए तो इधर वो भी शो हो जाएगा। और इथरनेट केबल के थ्रू भी मैंने कनेक्ट किया हुआ, पर इसे मैंने अभी फिलहाल के लिए डिसेबल किया हुआ है, अनेबल करूंगा तब जाके चालू होएगा। और अभी जो कि दिख जाएगा इधर ये मेरा वाईफाई से कनेक्ट है। इनकेस मैं इथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट करना चाहता हूँ, इधर जो कि मैंने इसको अनेबल किया और इधर मैं वाईफाई के अंदर आता हूँ और वाईफाई को बंद करता हूँ। तो जैसे मेरा इथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट होएगा तो ये जो कि इंटरनेट का मार्क आएगा, मतलब ये कंप्यूटर इंटरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट है। भाई मुझे वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करना है तो इसे मैं टैप करता हूँ और इधर जो कि इस मार्क को जो कि बाय डिफॉल्ट ये अपने आप वाईफाई के अंदर कनेक्ट हो जाएगा। जैसे ही मैं इधर इसे डिसेबल करता हूँ, ये ethernet cable, ethernet one wire USB connection मैंने आर जे फोर्टी फाइव में कनेक्ट किया हुआ है, वो मैंने मेंशन किया और इधर जो कि मेरा वाईफाई के थ्रू कनेक्ट हो चुका है। अब मैं आपको बता देता हूँ डुअल बैंड का मतलब क्या होता है। जैसे मैं इस पर प्रेस करूंगा, इधर मैं प्रेस करूंगा तो इधर मेरे दो तीन वाईफाई है जो मेरे घर के अंदर ही लगे हुए हैं। तो इधर जैसे तो आईओटी वाला मोड।
मेरा मेन वाईफाई जो हॉल के अंदर लगा हुआ है, इधर से करीबन 25-30 फीट के करीब दूर है, फिर भी आप देख सकते हो इसका फुल रेंज देखने को मिल जा रहा है। वो डुअल एंटीने का नॉर्मल वाईफाई आपका 500 से लेकर 1000 स्क्वायर फीट का एरिया आपके कोई भी रूम के अंदर भी आपका वाईफाई रहेगा तो ये फुल रेंज पकड़ लेगा। और वही बात कर लेते हैं मेरे दो और वाईफाई, तो जैसे कि ये मेरा एक और वाईफाई है जिसके अंदर 2.4 गीगाहर्ट्ज भी सपोर्ट है और 5 गीगाहर्ट्ज भी सपोर्ट है। तो इसके इसने दोनों डिटेक्ट कर लिया, दोनों के ऑप्शंस अवेलेबल आ गए। 2.4 गीगाहर्ट्ज का मतलब ये होता है जैसे कि इसका रेंज ज्यादा रहता है, मतलब एरिया ज्यादा देता है, पर स्पीड हल्का सा कम रहता है एज कंपेयर टू 5 गीगाहर्ट्ज के अंदर। डुअल बैंड का मतलब यही रहता है, एक ही वाईफाई रहता है उसके अंदर दो वाईफाई क्रिएट होएंगे। जैसे कि ये मेरा एक वाईफाई, इसके अंदर मेरे दो वाईफाई क्रिएट हुए, डुअल बैंड क्रिएट हुए। अभी इसके अंदर भी जो कि ये मैंने लगाया हुआ अडेप्टर, इसके अंदर भी डुअल बैंड का ऑप्शन है, मतलब डुअल बैंड को कनेक्ट कर लेता है, क्योंकि 5 गीगाहर्ट्ज को भी कनेक्ट कर लेता है और 2.4 गीगाहर्ट्ज को भी कनेक्ट कर लेता है। तो इधर जो कि 5 गीगाहर्ट्ज का 5G करके इधर लिखा हुआ है, तो ये 5 गीगाहर्ट्ज है और इधर जो कि ये 2.4 गीगाहर्ट्ज है। अब इन दोनों का मैं कनेक्ट करके भी दिखाता हूँ। मेरा एक्चुअल प्लान है जो 50 एमबीपीएस का है, मैं आपको दिखा देता हूँ। 50 एमबीपीएस आपको जो कि वायर कनेक्शन से ही पता चल जाएगा 50 एमबीपीएस का प्लान आपका है, है कि नहीं। तो सबसे पहले जो मेरा वायर कनेक्शन है उसे मैंने कनेक्ट कर लिया। इधर आप देख सकते हो इथरनेट का मार्क आ गया और मैं आ जाता हूँ प्राइवेट टैब के अंदर, इधर मैं सर्च करता हूँ नेट स्पीड और फिलहाल के लिए ये मेरा इथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट है, ये आपको इधर विजिबल रहेगा। क्यों मैं दिखा रहा हूँ, क्योंकि मेरा एक्चुअल प्लान है वो आपको पता चल जाए 50 एमबीपीएस का है भी कि नहीं। तो इधर आपको स्पीड से पता चल जाएगा मेरा 50 एमबीपीएस तक आ रहा है कि नहीं, क्योंकि इथरनेट केबल के थ्रू आपको फुल स्पीड देखने को मिल जाता है। पर इथरनेट केबल कहाँ का पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि हमारा वाईफाई दूर रहता है और आप बाहर से इथरनेट केबल लगाओगे आपके घर में अच्छा नहीं लगेगा। पर आपका वाईफाई का अडेप्टर एक अच्छा वाला ले लोगे तो इसके अंदर आपको फुल स्पीड देखने को मिल जाएगा। सो ये अभी फिलहाल आप देख सकते हो कनेक्ट मेरे इंटरनेट केबल के थ्रू है और ये फिफ्टी एमबीपीएस कंप्लीट दिख रहा है। और इधर मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ, देख सकते हो वाईफाई मैंने डिसेबल किया हुआ और देख सकते हो 46 एमबीपीएस का मुझे कंप्लीट स्पीड भी जो कि अपलोड एंड डाउनलोड दोनों स्पीड पूरा स्टेबल एकदम देखने को मिल जाता है 50 से लेकर 45 एमबीपीएस के बीच में। सो ये तो मेरा हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, फिर से आता हूँ मेरे सेटिंग के अंदर, इधर मैं नेटवर्क के अंदर आता हूँ, एडवांस सेटिंग के अंदर आता हूँ। अब मैं वाईफाई को करता हूँ अनेबल और मेरे इंटरनेट को करता हूँ डिसेबल। सो ये मैंने डिसेबल कर दिया और इधर आपको जो कि इंटरनेट केबल के थ्रू स्पीड भी देखने को मिल गई और ये मेरा वाईफाई के थ्रू कनेक्ट भी हो चुका है। और इधर मैं जो कि डुअल बैंड है तो मेरा जो वाईफाई इसके अंदर मैं कनेक्ट करके भी दिखा देता हूँ। तो इधर मैं क्लिक करता हूँ, तो सबसे पहला मैं कर लेता हूँ 5 गीगाहर्ट्ज के अंदर कनेक्ट, इसमें मैं कनेक्ट पे क्लिक करता हूँ। सो देख सकते हो सक्सेसफुली मेरा 5 गीगाहर्ट्ज में ये कनेक्ट हो चुका है। सो पहले आपके घर पे कोई भी वाईफाई लगा रहेगा तो इसमें आपने देखा रहेगा कि वहाँ एक ही वाईफाई आपके फोन में शो होता है, पर आप जब डुअल बैंड वाला वाईफाई परचेस करते हो उसके अंदर 2.4 गीगाहर्ट्ज और 5 गीगाहर्ट्ज के दो जो कि वाईफाई शो होते हैं। तो इसका बेनिफिट ये रहता है इनकेस आपके एक ही कमरे में लगा हुआ है, वहाँ कंप्यूटर वगैरह भी, और आपको यहाँ ज्यादा स्पीड यूज करना है। जैसे कि मेरा ये कंप्यूटर का सेटअप है, इधर मैं 5 गीगाहर्ट्ज के अंदर ही कनेक्ट करके यूज करता हूँ और बाकी मेरे घर के बाहर है विंडो को मैं 2.4 गीगाहर्ट्ज में कनेक्ट करवा देता हूँ, तो जिसके कारण इनका स्पीड थोड़ा मतलब रहता है स्पीड, पर फिर भी जो कि मुझे ज़्यादा फास्ट स्पीड मिल जाता है। सो 5 गीगाहर्ट्ज के अंदर मैंने सक्सेसफुली कनेक्ट कर लिया। इधर मैं फिर से आता हूँ नेट स्पीड और इसे मैं करता हूँ कॉपी और ये मेरा वाईफाई के थ्रू सक्सेसफुली कनेक्ट है और इधर मैं कर देता हूँ पेस्ट।
अब मैं नेट स्पीड को टेस्ट करा के दिखा देता हूँ। तो वायर के थ्रू कभी भी आपको फुल स्पीड देखने को मिल जाती है, क्योंकि बीच में कोई भी वो रहता नहीं फ्लक्चुएशन। पर आप देख सकते हो ये वाईफाई अडेप्टर के थ्रू भी आपको फुल स्पीड देखने को मिल रही है। आप अपना वाईफाई का भी टेस्ट करना चाहते हो टेस्ट कर सकते हो। नॉर्मली कोई भी वाईफाई अडेप्टर रहेगा इसके अंदर इतना स्पीड नहीं आएगा जितना मैक्सिमम इसके अंदर मेरा नेट का स्पीड प्रोवाइड है, सर्विस प्रोवाइडर ने प्रोवाइड किया है, इतना मुझे मैक्सिमम स्पीड इसके अंदर ओवरऑल देखने को मिल जा रहा है। डाउनलोड हो गया, अपलोड हो गया, दोनों। सो वायर का जो स्पीड रहता है वो सेम स्पीड ओवरऑल देखने को मिल जाता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द ऑफिस वगैरह में वायर के थ्रू कनेक्ट करते हैं, क्योंकि बीच में क्योंकि वायरलेस के थ्रू बीच में कुछ भी फ्लक्चुएशन होता रहता है। पर इस अडेप्टर के अंदर थोड़ा भी फ्लक्चुएशन देखने को नहीं मिला, स्टेबल स्पीड देखने को मिल जा रहा है, जो वायर के थ्रू आपको स्पीड देखने को मिलेगा ये देख सकते हो। सेम और भी ज्यादा स्पीड है अपलोड एंड डाउनलोड के। अब वहीं मैं इसको 2.4 गीगाहर्ट्ज में भी कनेक्ट कर लेता हूँ। और आपके घर पे आपको लगता रहेगा कि आपके वाईफाई के अंदर 2.4 गीगाहर्ट्ज है, पर ये मैं 5 गीगाहर्ट्ज का अडेप्टर क्यों लूँ, पर आप ये 5 गीगाहर्ट्ज का ले लीजिए। इनकेस फ्यूचर में आप अपने वाईफाई को अपडेट कराओ तो वो केस पे आपको 5 गीगाहर्ट्ज का स्पीड भी आराम से यूज कर पाओगे इसी अडेप्टर के थ्रू। तो ये मेरा 2.4 गीगाहर्ट्ज के अंदर सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। अब मैं इसका नेट स्पीड बता देता हूँ। तो इधर से मैं करता हूँ कॉपी और इधर मैं आ जाता हूँ मेन हमारे स्पीड टेस्ट पे, मैं फिर से प्रेस करता हूँ। सो ये देख सकते हो 2.4 गीगाहर्ट्ज के अंदर मुझे 35 एमबीपीएस, ये भी काफ़ी अच्छी खासी स्पीड है। तो इसके अंदर जैसे कि डुअल बैंड का ऑप्शन है और 2.4 गीगाहर्ट्ज का कोई आप दूसरा भी वाईफाई अडेप्टर लोगे तो वो केस पे क्या प्रॉब्लम होगा कि आपको स्पीड कम देखने को मिलेगी, पर इसके अंदर 5 गीगाहर्ट्ज और 2.4 गीगाहर्ट्ज दोनों देखने को मिल जाता है। 2.4 गीगाहर्ट्ज में जितना इसका रेंज मिल रहा है इतना, जो कि मेरे पास ऑलरेडी एक छोटा वाला अडेप्टर है वो अडेप्टर में लगा के यूज़ करता था तो इसके अंदर मुझे इतना स्पीड मिलता था और मुझे फाइव गीगाहर्ट्ज का ही चाहिए था, क्योंकि मेरा जो वायर का कनेक्शन है जितना मुझे स्पीड मिल रहा है इतना सेम स्पीड इस अडेप्टर के थ्रू मिले। तो वो केस पे मैंने ये वाला अडेप्टर जो कि यूएसबी TP-LINK वाला वाईफाई का अडेप्टर बाय किया। सो ये ओवरऑल आपको डिफरेंट देखने को मिल जाता है, काफी अच्छी खासी स्पीड इसके अंदर, जो एक्चुअल रियल में स्पीड आती है वो स्टेबल स्पीड मिलती है, फ्लक्चुएट वगैरह बिल्कुल भी नहीं होती है। अब मैं आपको ये भी बता देता हूँ, इनके साथ ड्राइवर वगैरह इंस्टॉल कर रहे हो तो कहाँ से इंस्टॉल करोगे, तो आपको यही वेबसाइट पे विजिट करना है T P link dot com U S dot support dot download. तो आपको इधर जो कि ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, टाइप्स लिखा है, इधर मॉडल नेम आपको डालना है। तो इधर आपको मॉडल नेम क्या डालना है जो आपके बॉक्स में मेंशन रहेगा, आपको इधर मॉडल नेम ये वाला है Arc T three U plus करके, वो आप इधर मॉडल नेम टाइप करोगे, क्योंकि ए सी थर्टीन हंड्रेड टाइप करोगे वो आपको दिखेगा नहीं, तो इसके नीचे ब्लैक कलर में जो आपके बॉक्स पे रहेगा वो आपको टाइप करना है। तो इधर मैं टाइप करता हूँ, चलो इधर मैं टाइप कर देता हूँ टी यू ई टाइप कर देता हूँ टी यू। तो इधर देखने को मिल जाएगा Arc T three U plus करके जो हमारा मॉडल नेम है, इस पर आपको क्लिक करना है, इधर भी मेंशन है। इसके बाद में नीचे स्क्रॉल करना है, आपका विंडो 11 है 10 है, इसके लिए डाउनलोड करना डाउनलोड कर सकते हो, और आपका मैक है तो मैक के लिए डाउनलोड करना, मैक के लिए डाउनलोड कर सकते हो। ये क्यों डाउनलोड करना पड़ेगा, इनकेस आपके कंप्यूटर के अंदर वाईफाई नहीं है, वाईफाई का ड्राइवर इंस्टॉल नहीं, अभी विंडो 10 विंडो 11 के अंदर आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है, तो ये आपको जरूरी नहीं डाउनलोड करना। और इनकेस नहीं है तो फिर आप ये डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। आपका विंडो 7 या फिर पुराना एक्सपी का मॉडल है तो वो केस पे आप इसे यूज कर सकते हो। सो ऑलमोस्ट सारी चीजें इस वाईफाई अडेप्टर के बारे में मैंने डिटेल में बता दी, कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये मैंने अमेजन से परचेस किया इलेवन हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज़ का A C thirteen hundred five gigahertz और टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज वाला। तो अमेजॉन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कोई फिफ्टीन हंड्रेड सिक्सटीन हंड्रेड का सेल करा, जो बेस्ट सेलर रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था। और ये वीडियो आप टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री या फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में देख रहे हो, सिक्स सिक्स मंथ में इस टाइप का अपडेट होते रहता है। जो लेटेस्ट वाला रहेगा उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आप आपका वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.